प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगले दो दिन मैराथन बैठकें करने वाले हैं, जिनमें देश भर में महामारी से लड़ाई की नई रणनीति पर मंथन होगा। पीएम 16 और 17 जून को सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्रियों से बातचीत करेंगे। वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए ये चर्चा होगी। प्रधानमंत्री 16 जून को 21 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्रियों से बात करेंगे और 17 जून को बाकी बचे 15 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्रियों और लेफ्टिनेंट गवर्नरों से चर्चा करेंगे। माना जा रहा है कि प्रधानमंत्री अगले दो महीनों की रणनीति पर काम कर रहे हैं। इसी के तहत सभी राज्यों से इनपुट और सुझाव के लिए आ, उन, उनके उनसे बातचीत की जाएगी, जिसके आधार पर आगे की रणनीति तैयार की जाएगी। केंद्र सरकार पहले ही दो तरह की रणनीति के आधार पर प्लान बना रही है। एक तो पूरे देश के लिए कॉमन गाइडलाइन है, तो दूसरी ओर राज्यों को अपने हिसाब से जीवन पटरी पर लाने की छूट भी दी गई है। केंद्र सरकार खास तौर से उन राज्यों और शहरों को लेकर पैनी नजर बनाए हुए है जहां कोरोना महामारी से हालात बेकाबू हो रहे हैं। इनमें दिल्ली और मुंबई प्रमुख रूप से शामिल हैं। इसके अलावा कॉमन गाइडलाइन का सख्ती से पालन कराने पर भी जोर है, ताकि आवागमन और व्यापारिक गतिविधियों के कारण संक्रमण की रफ्तार पर कंट्रोल किया जा सके। इनमें मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग शामिल हैं। इसके अलावा मरीजों को स्वास्थ्य सुविधाएं मुहैया कराने, साथ ही टेस्टिंग बढ़ाने पर भी ध्यान दिया जा रहा है। इसके लिए प्रधानमंत्री हर स्तर पर फीडबैक ले रहे हैं और बीते शनिवार को उन्होंने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन और वरिष्ठ अधिकारियों के साथ बैठक भी की और ताज़ा हालात का जायजा लिया। इस बैठक में आईसीएमआर के वरिष्ठ अफसर भी शामिल रहे। इसके बाद रविवार को गृह मंत्री अमित शाह ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और उपराज्यपाल अनिल बैजल और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन के साथ बैठक की, जिसमें दिल्ली को लेकर रणनीति बनाने पर चर्चा हुई। आज फिर गृह मंत्री अमित शाह ने सर्वदलीय बैठक बुलाई, जिसमें बीजेपी, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी और बीएसपी के नेताओं ने हिस्सा भी लिया। सारे फीडबैक के बाद अब प्रधानमंत्री अगले दो दिन सभी मुख्यमंत्रियों से चर्चा करेंगे और फिर आगे की रणनीति को अंजाम देंगे। जाहिर सी बात है कि प्रधानमंत्री एक सकारात्मक पहल करने की दिशा में लगातार लगे हुए हैं और एक बात के लिए प्रधानमंत्री की तारीफ की जानी चाहिए कि जिस तरीके से वो सबकी बात सुन करके सबका सुझाव और सबका जो है इनपुट लेने के बाद कोई एक बड़ी घोषणा करने की कोशिश करते हैं। इसीलिए जाहिर सी बात है कि प्रधानमंत्री के धारणाओं में और उनके द्वारा की गई घोषणाओं में कहीं ना कहीं काफ़ी बल होता है।